वेल्कम टू S.A.C. में कराजे 14 मार्च 2021 और 14 मार्च से करेंट अफेर्स के जितने भी important question बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे और हर question से related important fact भी मैं आप लोग को बताऊंगी तो पूरा वीडियो बध्यान से देखिए अगर last में मैं question भी पुछूंगी जिसका answer आप लोग को कहाँ पर जिसका answer आप लोग को comment box में लिखना है I hope सभी correct answer लिखेंगे चले देखते हैं आज का वीडियो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दू कि भी जैसा के आप सभी को पता है हमारी पूरी टीम ने 1500 प्लस questions की e-book को मतलब launch किया है ठीक है और अगर मैं आप लोग को बताऊं science की तो science case में 20 set है general awareness की अगर हम लोग बात करें तो general awareness के भी 20 set है GS one liner के set की बात करें तो GS one liner के 25 set है math and reasoning की बात करें तो math and reasoning case में 110 और 100 most important साथ में most repeated questions का compilation है ठीक है हम लोग आपर बात करें प्राइस की तो price कितना है इसका प्राइस से फॉर्टी नाइन रूपीज चलिए देखते हैं आज का first question first question की अगर हम लोग बात करें तो first question क्या कहता है दुनिया का सबसे शक्ति शाली सूपर कंप्यूटर नाम क्या है फुगाकू फुगाकू नाम है सूपर कंप्यूटर का चलिए अब किस देश में पूरी तरह से विक्सित हुआ है तो बही correct answer मैं आप लोग को बता दूं correct answer है इसका जापान साथ में मैं आप लोगों को बता दूं भई 6 साल पहले इसको शुरू किया था बनाना कौन-कौन सी कंपनी ने नाम बता देती हूं टार्गेट की हम लोग अगर बात करें, तो आज की वीडियो के लाइक का टार्गेट है, 2000 प्लस लाइक, I hope ये टार्गेट सभी जादा से जादा अचीव करने का ट्रय करेंगी, चलिए देखते हैं आज का अगला प्रेश्ण क्या कहता है, लेकिन हाँ, उससे पहले मैं आपक जहाज के तहट अपनी कौन सी बैठक करी, तो भई ये सिंपल ब्रिक्स की बैठक मत समझिएगा, मैं अच्छे तरगे से आपको बता देती हूं, इंगलेश में ब्रिक्स कॉन्टाक्ट गुरूप अन इकॉनमिक एंड ट्रेड इशूज, तो ये क्या चीज है, कॉन्टाक् तारिक से 9 मार्च से लेकर 11 मार्च तक ये हुई है, ठीक है, अगर यहाँ पर एक चीज़ और इंपोर्टेंट बने तो इंपोर्टेंट मैं आपको फैक्ट बता देती हूं, जो जो बन सकते हैं, आप लोगों से पुछे जा सकते हैं, तो अगर हम लोग यहाँ पर बताएं इसका थीम, तो थीम क्या रहा है? इसका थीम है, इसका ब्रिक्स एड़ रेट 15 इंट्रा ब्रिक्स कॉर्परेशन फॉर कॉन्टिन्यूटि कॉन्सोलिडेशन एंड कॉन्सियस ठीक है, तो इसका थीम क्या हो जाएगा? मैं अगेन से रिपीट कर देती हूं, ब्रिक्स में हम लोग बहुत बात कर चुके हैं, तो ब्रिक्स की कंट्रीज के नाम आप लोग को कहां पर कॉमेंट बॉक्स में लिखना है, ठीक है, आप लोग को मैं बहुत बार बता चुकी हूं, कितनी कंट्रीज है, मैं बता देती हूं, पांच कंट्रीज है, पांचों कंट्रीज तो correct answer क्या है इसका correct answer है इसका जापान जापानी कमपनी हाँ जापान के साथ इंडिया के बहुत सारे समझोते हो रहे हैं तो जापान के बारे में आपको पता होना बहुत ज़दा जरूरी है साथ में आप लोग को बता दूँ भारती और जापानी अंत्रिक्ष एजेंसियों ने प्रत्वी अवलोकन चंद्र सहयोग और उपग्रेह नैविगेशन में सहयोग की समेक्षा करी और अंत्रिक्ष इस्थिती जागरुकता और पेशेवर विनी में कारेक्रम में सहयोग के हाइड्रोजन का उत्पादन शुरू कर दिया तो अगर हम लोग यहां पर करेक्ट आंसर की बात करें तो करेक्ट आंसर क्या बन जाता है इसका करेक्ट आंसर है उस्ट्रेलिया एंड जापान मतलब जापान एंड उस्ट्रेलिया इसका करेक्ट आंसर आ जाता है जापान य 500 million dollar के pilot project पर सहयोग किया साथ में जिसका उदेशे ये दिखाना है कि भया तरली करत हाइड्रोजन का वेवेसाइक रूप से उत्पादन किया जा सकता है और इसे विदेशों में सुरक्षित रूप से निर्यात भी किया जा सकता है तो इसका correct answer क्या है इसका correct answer है जापान एंड Australia चलिए move करते हैं अगले question की side अगला question क्या कहता है अगले question की अगर हम लोग आपर बात करें तो निमन में से कौन सा राज्य inner line permit प्रणाली के अंतरगत आता है तो अगर मैं आप लोग को correct answer बताऊं तो ये सब सही है ये सारे answer सही है साथ में मैं आप लोग को बताऊं उत्र काशी जिले की निलांग घाटी में inner line permit मतलब ILP प्रणाली को बहतर सीमा प्रवंदन और परियटन के विस्तार के लिए वापस लेने की मांग भी की थी तो अगर हम लोग correct answer की बात करें तो correct answer और नाचल प्रदेश नागलें मिजूरम चलिए move करते हैं अगले question की side अगला question क किया जाएगा तो भी correct answer मैं आप लोग को बता दू तो correct answer क्या है इसका correct answer है 12 12 इसका correct answer है साथ में मैं आप लोग को बता तू नीती आयोग द्वारा प्रस्तुत सूची मेरण नीति छेत्रों में PSU शामिल होते हैं या आपको पता होना चाहिए ठीक है और अब इस सूची की समिक्षा निवेश और सार्जनिक संपत्ती प्रबंदन विभाग और कोर गुरूप ऑफ सेकेटरीज ऑन डिवेस्टमेंट सी जी डी जी से कहते हैं उसके द्वारा किया जाएगा जिसकी अध्यक्षता कैबिनेट सचीव करेंगे तो इसका correct answer क्या है इसका correct answer है 12 चलिए दे पी इसका correct answer है उत्तर प्रदेश इसका correct answer है ठीक है साथ में अगर हम लोगे आपर बात करें उत्तर प्रदेश सरकार ने सार्वजनिक सडकों पर सभी धार्मिक सरंचनाओं को हटाने का आदेश दे दिया ठीक है ग्रैव विभाग ने आधिकारिक प्रेस विग्यपती में ऐ जाने चाहिए तो इसका correct answer क्या है उत्तर प्रदेश चलिए देखते हैं अगला प्रेशन क्या कहता है अगला प्रेशन है आप लोगों का भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोर उर्जा संयंत्र कून सा है तो अगर मैं आप लोग को correct answer बताऊं तो राम गुंडम राम गु का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोर उर्जा संयंत्र इस साल मैं में राम गुंडम में चालू होने की उमीद जताई जा रही है और अगर हम लोग इस location की बात करें तो कहां पर है तेलांगना में ये location है तो अगर हम लोग correct answer की बात करें राम गुंडम correct state की बात करें तो तेला पहली महिला क्रिकेटर कौन बनी मिताली राज बनी साथ में आईवरी कोस्ट के प्रधान मंतरी कौन हामेद बुकायोको का कैंसर के कारण 56 वर्ष की उम्र में नीधन हो गया साथ में मैं अगर आप लोग को बताऊं टेस्ट क्रिकेट में दोरा शतक बनाने वाले अफगानिस्तान के पहले बल्लेबाज कौन है हश्मत उल्लाह शाहिदी बन गए है सौधी अरब ने खराब मिलावटी सामान बेचने और फर्जी ओफर देने को लेकर 184 चीनी वेबसाइ लेकिन को क्रेन ब्रेथ वेट को नियुक्त किया तो बहिए हमने कल के वीडियो को अच्छी तरिके से वल्लाइनर के फॉर्म में अच्छी तरिके से समझा अगर हम लोग यहां पर बात करें कल के प्रेशन की तो कल का प्रेशन था आप लोगों का क्या किस राज्य को भूमी रिकॉर्ड डिजिटी लिकरण में शीश इस्थाम दिया गया तो बहु करेक्ट आंसर क्या है इसका आप लोगों का करेक्ट आंसर है मध्य प्रतेश बहुत सरे बचों ने करेक्ट आंसर लिखा था मैं उनसे अभी का थैंक्स करना चाहती हूं और उमीद करती हूं आज भी मुख्य प्रशासक का हाल ही में निदन हो गया इन चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन करेक्ट है आई होप सभी करेक्ट आंसर लिखेंगे और हाँ वीडियो के लाइक के टार्गेट को अचीव करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा अगर हम लोग आपर बात करें वीडियो के टार्गेट की तो टारगेट क्या है 2000 प्लस लाइकश आई हो ओनैगट से ज़ादा से जवादा अचीव करना का ट्राइगो और अगर आप लोग नहीं तक वीडियो को शिर नहीं किया तो भई जल्स बच्चे वीडियो के लाव बुट आप है और अगर आप चैनल पर नहीं हैं चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियो तो जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करें उसके बगल में बाइल आइकोन को भी प्रस करें जैसे सारे नोटिफिकेशन टाइम टाइम पर मिलते जाएं आज के लिए इतना है थैंक्स वर वाचिंग इस वीडियो आव गुट दे बाबाई एं टेक क्यार